नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor पर। दोस्तों मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर एम के एस। जैसा कि आप सभी को पता है, एक मोस्ट कॉमन क्वेश्चन होता है कि Free Exit कैसे करें। जो Security Money होती है, जैसे कि पिछले साल दस या दस हज़ार थी, इस बार बीस हज़ार कर दी, ठीक है, राजस्थान में पच्चीस हज़ार हो चुकी है। तो Free Exit बहुत से बच्चे होते हैं कि हमने देखो सेंट्रल यूनिवर्सिटी मतलब ऑल इंडिया कोटा, फिर स्टेट कोटा, फिर अलग स्टेट में भी अपन ने काउंसलिंग करवाई है, तो मतलब कम से कम आपका पचास से साठ हज़ार रुपये इन्वॉल्व होता है उसमें। तो सबसे सेफ तरीका क्या होता है उन पैसों को बचाने का, अपन को एडमिशन तो एक जगह लेना है, चाहे वो ऑल इंडिया कोटे से लेना हो या फिर स्टेट कोटे से लेना हो, ठीक है। तो सिंपल सी बात यह है कि मोस्ट कॉमनली क्वेश्चन रहता है कि Free Exit कैसे करते हैं। Free Exit का ये होता है कि आपकी जो Security Money आपने जमा कराई है वो आपके वापस अकाउंट में रिफंड हो जाएगी। जब भी वो रिफंड का टाइम आएगा नवंबर या दिसंबर में, तब वो रिफंड हो जाएगी। मोस्टली बच्चे यही पूछते रहते हैं मुझसे, तो आज उसी से संबंधित वीडियो में हम बात करेंगे Free Exit कैसे करते हैं। जैसे कि ऑल इंडिया कोटे की काउंसलिंग हुई, फर्स्ट राउंड हुआ, रिजल्ट आया, आपका किसी भी कॉलेज में एडमिशन हो चुका है, जो आपने चॉइस फिल की थी उसमें एक कॉलेज को आपको एडमिशन मिल चुका है। अब उसी समय अब आपके कंफ्यूजन की स्थिति में है कि फर्स्ट राउंड में आपने रिपोर्टेड कर दिया, जैसे कि आपने रिपोर्ट कर दिया कि सर हाँ मुझे एडमिशन लेना है, फिर उसके विद इन पाँच दिन बाद में स्टेट कोटे में काउंसलिंग हुई, वहाँ आपको मनपसंद कॉलेज और मनपसंद सीट मिल चुकी है। इवन BAMS की, होम्योपैथी की, यूनानी की, जो भी आपको लेना चाहता है वो आपने सीट मिल गई स्टेट कोटे में और मनपसंद कॉलेज में। अब आपने वहाँ पे जो ऑल इंडिया कोटे में जो सीट ली थी, कंफर्म कराई थी, तो एक रूल है कि जो सेकंड राउंड है उससे पहले स्टार्ट होने से पहले अगर आपने सीट कैंसिल करवा दी, ठीक है, सीट कैंसिल करवा दी कि मुझे ये सीट नहीं लेनी है, आपको रिपोर्टिंग सेंटर पर वापस से कॉलेज जाना है कि मुझे ये सीट छोड़नी है और मैं फर्स्ट राउंड में सीट छोड़ रहा हूँ, तो आपकी जो Security Money है बीस से पच्चीस हज़ार रुपये वो सेफ है। क्लियर। इसी तरीके से स्टेट कोटे का होता है कि फर्स्ट राउंड पूरा हुआ, रिपोर्टिंग करा दिया आपने, और मान लो कि अब आपका मन हो गया कि मुझे ऑल इंडिया कोटे के सेकंड राउंड में अच्छी कॉलेज मिल गई, और यहाँ पे सेकंड राउंड स्टार्ट नहीं हुआ स्टेट कोटे का, समझना ध्यान से कि सेकंड राउंड यहाँ पे स्टार्ट नहीं हुआ स्टेट कोटे का, और उससे पहले ही आपने, मतलब सेकंड राउंड स्टार्ट होने से पहले पहले अगर आपने सीट कैंसिल करा दी रिपोर्ट कराने के बाद में, तो आपकी Security Money जो बीस से पच्चीस हज़ार आपने जमा कराया वो सेफ है, आपको रिफंड हो जाएगी आपके अकाउंट में। एक तरीका तो ये है। दूसरा तरीका क्या है? दूसरा तरीका ये है कि आपको फर्स्ट राउंड में कोई सीट मिली ऑल इंडिया कोटे से या फिर स्टेट कोटे से, दोनों की मैं बात कर रहा हूँ, ऑल इंडिया कोटा हो चाहे स्टेट कोटा हो, ठीक है, वहां पे अगर आपको कोई सीट मिलती है तो आपने वहां पर रिपोर्ट नहीं कराया, आप रिपोर्टिंग कराने गए नहीं, आपको पता है कि मुझे सेकंड राउंड में अच्छी कॉलेज मिल जाएगी, मैं इस कॉलेज को मैं जाऊंगा ही नहीं, मैं रिपोर्ट करा ही नहीं रहा, तो क्या आपकी Security Money जब्त हो जाएगी? नहीं, आपकी Security Money फिर भी सेफ है। मतलब फर्स्ट राउंड में आप रिपोर्ट कराने के बाद भी आपकी Security Money सेफ है, और रिपोर्ट नहीं कराते हैं तब भी Security Money सेफ है। अगर आपने फर्स्ट राउंड में रिपोर्ट करा दिया और उस कॉलेज में आप एडमिशन नहीं लेना चाहते, उस सीट पर एडमिशन नहीं लेना चाहते, तो आपको सेकेंड राउंड स्टार्ट होने से पहले आपको अपनी सीट कैंसिल करवानी पड़ेगी, तब आपकी Security Money सेफ रहेगी। क्लियर पॉइंट क्लियर। इसी तरीके से स्टेट में, जैसे स्टेट के फर्स्ट राउंड में सीट मिल गई है और आपने रिपोर्ट करा दी, तो स्टेट का सेकंड राउंड स्टार्ट होने से पहले अगर आपने अपनी सीट कैंसिल करा दी तो आपकी Security Money सेफ है। क्लियर। और अगर आप रिपोर्ट करा ही नहीं रहे, जैसे कि आपको पता है कि मुझे सेकंड राउंड या अगले राउंड में मुझे सीट मिल जाएगी इससे अच्छी कॉलेज में, तो मैं यहाँ पे रिपोर्ट करा ही नहीं रहा, क्या मेरी Security Money सेफ है? यस, आपकी Security Money सेफ है। जैसे ही सेकेंड राउंड स्टार्ट होता है, चाहे ऑल इंडिया कोटा हो चाहे स्टेट कोटा हो, जैसे ही सेकेंड राउंड स्टार्ट होता है आपकी Security Money वहां से कॉलेज अगर मिल जाती है सेकेंड राउंड में, कहीं भी किसी भी राउंड में, ठीक है, तो आपकी फिर Security Money सेफ नहीं है। अगर आप सीट छोड़ते हो तो आपकी Security Money जब्त की जाएगी। और थर्ड राउंड का रिजल्ट आ गया, उसके बाद सीट छोड़ते हो तो आप इनएलिजिबल हो जाओगे काउंसलिंग से, ठीक है। तो रूल है अलग अलग, ये अपना Security Money सेव कैसे करें, Free Exit कैसे करें, उससे संबंधित ये वीडियो था। आई होप आपको समझ, समझ में आएगा कि UG, PG, state, all India, all India quota सबके लिए मतलब सेम रूल है। क्लियर। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय ayurveda.